हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे South Africa versus Sri Lanka plus England versus Australia के मैच के बारे में। तो दोनों ही जो मैचेस हैं उनका एक ही वीडियो आ रहा है, थोड़ा सा लंबा वीडियो होगा, बट अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेंगे तो दोनों ही जो मैचेस हैं उनको आप अच्छे से खेल पाएंगे फैंटेसी साइट्स पे और आप अच्छी टीम बना पाएंगे। मैं आपको डिटेल में स्टैट्स बता दूंगा, ज़्यादा लंबा वीडियो फिर भी नहीं होगा। साथ ही साथ इस वीडियो में कॉन्टेस्ट भी है, जो लोग सबसे पहले कमेंट कर चुके हैं इस वीडियो पर और लाइक कर चुके हैं उनको हंड्रेड रुपीज़ पेटीएम कैश मिलेगा। साथ ही साथ आज के क्यू एन ए क्वेश्चन का अमाउंट बढ़ा दिया है क्योंकि दो वीडियो साथ में बना रहा हूं, तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ का मैंने यहाँ पे क्यू एन ए क्वेश्चन रखा हुआ है, यानी कि जो भी मेरे सवाल का जवाब देगा इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के बाद उसको पाँच सौ रुपये का पेटीएम कैश दिया जाएगा, जिसका जो सवाल है वो वीडियो के बीच में आपको मिलेगा। अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो आप नहीं जीतेंगे, मैं आपको बता दूं, क्योंकि जो यूज़र पूरा वीडियो वॉच करेगा ये कॉन्टेस्ट सिर्फ उसके लिए है। तो अगर आप बाद में रिजेक्ट हो जाएँ तो यही चीज़ होगी कि आपने स्किप किया होगा वीडियो को, ठीक है। तो इसलिए स्किप मत कीजिएगा, वो हम पकड़ लेंगे। अगर आप स्किप करेंगे तो वो हमें समझ में आ जाएगा, हमें शो हो जाएगा, ठीक है। इसलिए आप वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा, जितना भी बड़ा वीडियो, बट फाइव हंड्रेड रुपीज़ का अगर आपको पेटीएम कैश जीतना है तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है और सही आंसर देना है जो मैं आपसे सवाल पूछूंगा कमेंट सेक्शन में। तो शुरू करते हैं वीडियो को, वीडियो के बीच में आपको सवाल मिल जाएगा। सबसे पहले साउथ अफ्रीका श्रीलंका की बात करते हैं। तो पच्चीसवां मुकाबला है Worldcup का, जो कि खेला जाएगा शारजा में। शारजा में अगर हम बात करें पिच रिपोर्ट की तो यहाँ से आप पढ़ सकते हैं, batters to score more than eight run and over on these spin friendly conditions. यहाँ पे स्पिन फ्रेंडली कंडीशंस है, अगर आप पिछले कुछ मैच उठा के देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। चेजिंग यहाँ पे थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है, तो जहाँ पे जो टीम के कैप्टन्स हैं वो बैटिंग फर्स्ट करना प्रेफर करते हैं। हालांकि बहुत अच्छी बैटिंग तो नहीं होती, बट फिर भी 150 के आसपास की एक्सपेक्टेशन आप कर सकते हैं। स्पिनर्स को थोड़ी सी हेल्प यहाँ पे मिली है पिछले कुछ मैचेस में। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें तो यहाँ पे 16 मैचेस खेले गए हैं, साउथ अफ्रीका ने 11 जीते और श्रीलंका ने 5 जीते। साउथ अफ्रीका क्लियर फेवरेट इस मैच में रहने वाली है। प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो साउथ अफ्रीका की तरफ से इस मैच में क्विंटन डिकॉक वापसी करेंगे। पिछले मैच में रीजा खेले थे और अभी क्विंटन डिकॉक वापसी करेंगे तो रीजा आपको बेंच में दिखेंगे। क्विंटन डिकॉक ओपन करेंगे टेम्बा बवुमा के साथ। क्विंटन डिकॉक का बैटिंग एवरेज 34 का है। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो ठीक ठाक फॉर्म में चल रहे हैं, प्लस पिछले कुछ मैचेस इनके श्रीलंका के खिलाफ बहुत अच्छे गए हैं। तो आप देख सकते हैं पिछले दो मैचेस में तो 50 प्लस स्कोरिंग भी इनकी रही श्रीलंका के खिलाफ, तो इनसे अच्छी एक्सपेक्टेशन आप इस मैच में कर सकते हैं। इवन मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन की एक ऑप्शन भी सबसे अच्छे यही रहेंगे। इसके बाद टेम्बा बवुमा है जो कप्तान है टीम के, बट इनका फॉर्म टी ट्वेंटी में बिल्कुल भी अच्छा नहीं चल रहा, प्लस इन्होंने श्रीलंका को कभी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में फेस नहीं करा है। नंबर तीन पर आपको दसिन या मरकम में से कोई बैटिंग करता हुआ दिखेगा, दोनों की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। एडिन मरकम सामने वाली टीम के लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ थोड़ी बहुत बॉलिंग कर सकते हैं और प्लस बैटिंग भी बहुत अच्छी कर रहे हैं। इनका फॉर्म आईपीएल से ही बहुत अच्छा लग रहा है, आप देख रहे हैं यहाँ पे लगातार क्रिकेट खेल रहे हैं, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, बट फिर भी मैं यही कहूँगा कि आप इनको टीम में ज़रूर पिक कीजिएगा।
फिर आरवंदर दस्से ने जिनका फॉर्म अभी थोड़ा सा ठीक हो गया है, पिछले कुछ मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस दे चुके हैं और प्लस अपोजिशन टीम के खिलाफ भी जो आखिरी चार मुकाबले हैं उसमें दो में परफॉर्मेंस इनकी काफ़ी बढ़िया आई है। फिर आते हैं डेविड मिलर जो काफ़ी नीचे बैट करने आते हैं और इनका फॉर्म अगर आप देखें रिसेंटली उतना अच्छा नहीं चल रहा है। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी एवरेज से थोड़ा सा डाउन ही है आप कह सकते हैं। हेनरिच क्लासिन का फॉर्म भी अगर आप देखें तो इनका फॉर्म तो बहुत ही आउट आउट ऑफ फॉर्म ही चल रहा है। ये तो प्लेयर कभी कभी इनकी बैटिंग भी नहीं आती है और जब आती है तब भी अच्छा स्कोर नहीं कर पाते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा खराब है। इसके बाद आते हैं ड्वेन प्रिटोरियस जो डेथ में गेंदबाजी अभी फिलहाल दो मैचेस से कर रहे हैं। अब देखना होगा इस मैच में करते हैं कि नहीं करते हैं। बॉलर थोड़े से एवरेज हैं बट क्योंकि डेथ ओवर्स में इनको बॉलिंग करने को मिल रही है तो उसमें काफ़ी एडवांटेज इनको मिल जा रहा है। अगर हम इनकी रिसेंट फॉर्म की बात करें तो बैटिंग में कोई खास फॉर्म नहीं है, most of the time batting नहीं आ पाती है और आती भी है तो ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाते हैं। लास्ट तीन मैचेस में अगर आप देखें श्रीलंका के खिलाफ परफॉर्मेंस तो दो मैच में बैटिंग नहीं आई, एक में दस रन बनाए थे। वहीं अगर हम इनके बॉलिंग कंपेरिजन देखें तो रिसेंट फॉर्म इनका आप ऑल टीम्स के खिलाफ देख सकते हैं। टी ट्वेंटी में परफॉर्मेंस कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, कुछ डेथ ओवर्स की वजह से लास्ट कुछ मैच में फायदा मिला इनको। अपोजिशन टीम के खिलाफ अगर आप रिकॉर्ड देखें इनका तो वो भी कुछ खास नहीं है। इसके बाद कगिसो रबाडा की बात करते हैं। रबाडा का रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक लग रहा है, कंप्लीट चार ओवर कर रहे हैं और बीच में आईपीएल में थोड़े तीन चार मैच इनके खराब हुए थे। अपोजिशन टीम के खिलाफ सक्सेस रेट लगभग लगभग आप कह सकते हैं साठ परसेंट के आसपास का इनका है, चालीस परसेंट मैच में विकेटलेस जाते हैं, बट फिर भी इंपॉर्टेंट है, आपको लेने चाहिए। फिर आते हैं Keshav Maharaj, left arm orthodox bowler है, रिसेंट फॉर्म बहुत ही अच्छा है, प्लस अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी देखें तो हंड्रेड परसेंट का आखिरी तीन मुकाबलों में हर बार इनको कम से कम एक विकेट मिली है इस वेन्यू पे, क्योंकि स्पिन सपोर्ट रहेगा तो केशव महाराज और तब, तबरेज़ शम्सी की इंपॉर्टेंस भी अच्छी खासी रहेगी। साउथ अफ्रीका फेवरेट भी है तो आप इनको छोड़ने का रिस्क नहीं ले सकते। फिर आते हैं Anrich Nortje, man in form है टीम से। अगर आप देखें इनकी बॉलिंग तो लगभग अगर आप इनकी दस बारह मैच भी उठाएंगे तो हर एक मैच में इनको विकेट मिली है, बहुत ही कम होता है कि ये विकेटलेस जाए। प्लस अपोजिशन टीम के खिलाफ भी आखिरी दो मैचेस में इन्होंने एक एक विकेट निकाली हुई है। इसके बाद बात करते हैं तबरेज़ शम्सी की, left arm chinaman bowler, recent form बहुत ही अच्छा है। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड देखेंगे तो वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, तो मेरे हिसाब से इनको भी आपको लेना चाहिए क्योंकि अब शारजाह में यहाँ पे स्पिन सपोर्ट मिल रहा है तो तबरेज़ शम्सी अच्छा कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं श्रीलंकन टीम की, जिसमें कुछ खास प्लेयर्स तो नहीं है बट दो चार प्लेयर हैं जो अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, जैसे कुशाल परेरा हैं जो लगातार टीम के लिए परफॉर्मेंस दे रहे हैं, हर दूसरे मैच में एक थर्टी के आसपास की स्कोरिंग कर देते हैं। लास्ट दो मैचेस से साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, तो इनसे आप एक्सपेक्टेशन अच्छी खासी कर सकते हैं। फिर आते हैं पाथुम निशांका, कोई खास परफॉर्मेंसेस पाथुम निशांका की नहीं है टीम के लिए, आप रिसेंटली यहाँ से देख सकते हैं मोस्ट ऑफ द मैचेस में फ्लॉप ही जाते हैं, तो ये थोड़े से ग्रैंड लीग वाले प्लेयर आप बोल सकते हैं। साउथ अफ्रीका को कभी इन्होंने फेस भी नहीं करा है। नंबर तीन पे आते हैं चरित असलांका, सत्ताईस का बैटिंग एवरेज है, पिछले दो मैचेस से काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं और मैन इन फॉर्म यही है। अगर आप देखें श्रीलंका की तरफ से तो एक कुशाल परेरा और एक चरित असलांका, ये दोनों ही लगातार इस Worldcup में अच्छा कर रहे हैं, बाकी कोई भी प्लेयर इनका बैटिंग में नहीं चल रहा है। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड देखेंगे तो असलांका का अच्छा नहीं है, बट फिर भी आप इनसे अच्छी एक्सपेक्टेशन इस मैच में रख सकते हैं।
फिर आते हैं अविष्का फर्नांडो। Worldcup में इनका फॉर्म बिल्कुल भी अच्छा नहीं चल रहा है। पिछले जो चार पांच मैच इन्होंने खेले, शुरुआती मैच में तीस रन की पारी जरूर लगाई थी, उसके बाद अगर आप देखें तो पाँच के आसपास भी नहीं पहुंच पा रहे हैं। पिछले चार मैचेस से बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी इनका बहुत ज़्यादा खराब है, बैटिंग पोजीशन भी डाउन है, तो इनकी इंपॉर्टेंस कम रहेगी। फिर वनिंदु हसरंगा आते हैं जो टीम के लिए थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर सकते हैं, प्लस बॉलर बहुत ही अच्छे हैं। अगर आप देखें पूरी श्रीलंकन लाइनअप में तो ये एक विकेट टेकिंग बॉलर है और हर मैच में लगभग विकेट निकाल के आपको दे सकते हैं। इनको आपको टीम में जरूर पिक करना है। सेकंड बॉलिंग अगर इनकी होती है तो फिर और भी ये लीथल हो जाते हैं। लास्ट मैच में भी आपने देखा इन्होंने टीम के लिए दो विकेट निकाली थी, बाकी कोई प्लेयर विकेट नहीं निकाल पाया था। एक शनाका ने भी निकाली थी लास्ट मैच जो इनका खेल हुआ था सामने सामने वाली टीम जो थी ऑस्ट्रेलिया उसके उसके साथ। तो वनिंदु हसरंगा इस मैच में भी साउथ अफ्रीका के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी तीन मुकाबलों में दो बार इनको विकेटें मिली है और ये गेम चेंजर है, कप्तान वाइस कप्तान की एक और उम्दा ऑप्शन है। फिर आते हैं भानुका राजपक्षा। वैसे तो इनके स्टैट इतने खास नहीं थे टी ट्वेंटीज़ में, बट अभी अगर आप चार पांच मैच उठा के देखें तो फॉर्म इनका बहुत ज़्यादा सुधर चुका है और बहुत अच्छे फॉर्म से ये गुजर रहे हैं। तो इनको अगर आप चाहें ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना तो कर सकते हैं। थोड़ा सा लेट बैट करने आते हैं, बट फिर भी एक काफ़ी बड़ी ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। आखिरी तीन मैचेस में परफॉर्मेंस यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर आते हैं दासुन शनाका, जो एक दो बार बॉलिंग कर सकते हैं। वैसे बॉलिंग इन्होंने बस पिछले मैच में करी है, उसके पहले अगर आप देखें तो कोई ज़्यादा बॉलिंग नहीं कर रहे हैं और शुरुआती मैच में तो बिल्कुल भी बॉलिंग नहीं कर रहे थे। अभी एक दो मैचेस से एक आध ओवर के आसपास करने लगे हैं। एवरेज इनका उनतीस का है। बैटिंग अगर जल्दी आए तो, तो अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, बट इतने नीचे I don't think कि इनकी उतनी अच्छी बैटिंग हो पाएगी। वैसे टी ट्वेंटीज़ में ये इतना नीचे बैट करने नहीं आ रहे थे, बट Worldcup में बहुत नीचे बैट करने आ रहे हैं, तो इनकी इंपॉर्टेंस तो है, बट अगर बैटिंग आती है तो अपोजिशन टीम के खिलाफ मोस्ट ऑफ द जो परफॉर्मेंसेज है वो, वो पंद्रह बीस के आसपास तक के इनके गए हैं, बट फिर भी आप इनको टीम में जगह दे सकते हैं क्योंकि और प्लेयर्स इतने अच्छे हैं नहीं श्रीलंकन लाइनअप में। अगर आप ऊपर से असलांका और कुशाल परेरा को छोड़ दें तो बाकी कोई प्लेयर इतना दमदार नहीं है, एक हसरंगा एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इसके बाद इनके बॉलर्स की हम बात करें तो मीडियम फास्ट बॉलर में चमिका करुणारत्ने आते हैं, दुष्मंता चमीरा मीडियम फास्ट हैं। दोनों का परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो करुणारत्ने का परफॉर्मेंस ठीक ठाक लग रहा है, दुष्मंता चमीरा का परफॉर्मेंस जो है वो थोड़ा सा बिगड़ा है पिछले कुछ टाइम में। अगर आप देखें तो लगभग 50% मैचेस में अब ये विकेटलेस जाने लगे हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। अपोजिशन टीम के खिलाफ भी रिकॉर्ड बहुत खराब है, आखिरी तीन मुकाबलों में सिर्फ एक बार इनको विकेट मिली है। वही हम लहिरू कुमारा की बात करें तो इनका फॉर्म फिर भी चमीरा के मुकाबले थोड़ा सा बेटर है, परफॉर्मेंसेज इन्होंने रिसेंटली बहुत अच्छे दिए हैं। हालांकि साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेलने का इनका एक्सपीरियंस नहीं है, ये पहली बार साउथ अफ्रीका को फेस करेंगे। फिर आते हैं बिनुरा फर्नांडो, जिन जो इस मैच में वापसी कर सकते हैं। पचपन मैच में चौवन इनिंग्स खेली हैं इन्होंने और सत्तर विकेटें निकाली हैं। रिसेंट फॉर्म इनका अगर आप देखें पेसर्स की कैटेगरी में श्रीलंका से बहुत अच्छा है, क्योंकि पिछले आठ दस मुकाबलों में ये विकेटलेस गए ही नहीं है और इन्होंने कभी साउथ अफ्रीका को फेस नहीं करा, बस यही डीमेरिट है, वरना ये भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। बट फिर भी आपको साउथ अफ्रीका फेवरेट मान के ही इस मैच में टीम बनानी है। तो जल्दी से हम टीम बना लेते हैं श्रीलंका साउथ अफ्रीका की, फिर इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया का प्रीव्यू देखेंगे।
सो गाइज ये मेरी टीम रहने वाली इस मैच में, जिसमें मेरे कैप्टन क्विंटन डिकॉक है, वाइस कैप्टन वनिदु हसरंगा है। आप चाहें तो इसका अपोजिट भी कर सकते हैं, बट मैं थोड़ा सा साउथ अफ्रीका फेवरेट मान के टीम बना रहा हूं, तो साउथ अफ्रीका के प्लेयर्स पे मेरा ज़्यादा फोकस रहेगा। मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन में कुशाल परेरा को लिया है और बैटिंग सेक्शन में चरित असलांका को लिया है। दोनों ही मैन इन फॉर्म है और लगातार टीम के लिए परफॉर्म कर रहे हैं, सामने कैसी भी अपोजिशन हो, बट इनका परफॉर्मेंस कम नहीं हो रहा है, इसलिए इनकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है और बड़ी से बड़ी टीम के खिलाफ भी अच्छा परफॉर्मेंस दे पाते हैं, तो इनको आप ले सकते हैं, ट्रस्टेड ऑप्शन है। साउथ अफ्रीका की तरफ से वंदर दसिन और मरकम को भी ले लीजिएगा। आप चाहें तो तेम्बा बवुमा के साथ भी जा सकते हैं, बट दिक्कत यह है कि बवुमा का फॉर्म जो है वो काफ़ी टाइम से अच्छा नहीं चल रहा है। हो सकता है श्रीलंकन लाइनअप के खिलाफ बवुमा अच्छा परफॉर्म कर जाएं, तो इस कंडीशन में आप ट्राई कर सकते हैं तेम्बा बवुमा को अपनी टीम में, बट अभी फिलहाल मैं उनकी फॉर्म को अगर देखूं तो मैं उनको ले नहीं पाऊंगा। मैंने पातुम निशांका को थोड़ा सा मजबूरी में लिया है क्योंकि Dream11 पर क्रेडिट का इशू है, तो आठ क्रेडिट में और कोई अच्छा प्लेयर आपको नहीं मिलेगा और असलांगा कुशाल परेरा को मैं ड्रॉप नहीं करना चाहता, तो इस कंडीशन में मुझे पाथुम निशांका को मजबूरी में थोड़ा सा लेना पड़ा है। एक्स फैक्टर प्लेयर बोल सकते हैं, बट फिर भी यही बोलूंगा कि परफॉर्मेंस की उम्मीद निशांका से थोड़ी सी कम ही रहेगी। यहाँ पे वनिदु हसरंगा को हमने टीम में वाइस कप्तान बनाया है, आप चाहें तो कप्तान बना सकते हैं। पाँच छः के आसपास आपको बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं, साथ ही साथ कंप्लीट चार ओवर करेंगे अपनी स्पिन के और बहुत बढ़िया स्पिन बॉलर है, इसलिए आपको इनको लेना चाहिए। वाइस कप्तान कप्तानी तो देनी ही चाहिए। अगर हम बात करें बॉलिंग सेक्शन में तो मैंने सारे के सारे साउथ अफ्रीकन बॉलर्स को टीम में जगह दी है क्योंकि इन्हीं से एक्सपेक्टेशन अच्छी रहेगी, जिसमें स्पिन डिपार्टमेंट में केशव महाराज और तबरेज शमसी को मैंने टीम में जगह दी है और पेस डिपार्टमेंट में मैंने कगिसो रबाडा और एनरिच नॉर्जे को टीम में जगह दी है। आप चाहें तो डी प्रोटोरियस को भी ले सकते हैं। प्रोटोरियस को फायदा सिर्फ और सिर्फ डेथ बॉलिंग में रहेगा, बाकी अगर आप देखें तो महाराज और शमसी ज़्यादा बेटर बॉलर्स हैं, बट प्रोटोरियस जो है वो डेथ का एडवांटेज उनको अभी फिलहाल मिल रहा है पिछले दो मैचेस से। तो देखना होगा अगर इस मैच में भी डेथ का एडवांटेज मिला तो वो ठीक ठाक पिक हो सकते हैं, बट अगर डेथ में बॉलिंग करने नहीं आए, अगर रबाडा या नॉर्जी ने डेथ में बॉलिंग करी तो फिर उनकी इंपॉर्टेंस कम हो जाएगी। तो अगर आप चाहें इस टीम में एक चेंज करना तो डी प्रोटोरियस को अपनी टीम में ला सकते हैं महाराज की जगह पे। अगर आपको लाना है तो महाराज की जगह पे लाइएगा, बाकी रबाडा, तबरेज शमसी और नॉर्जे को टच मत कीजिएगा, ये तीनों बॉलर आपकी टीम में होने ही चाहिए। इसके बाद अब हम बात करते हैं फैन टू प्ले की टीम की। Dream11 पे तो हमने टीम बना ली, थोड़ा सा क्रेडिट इशू भी हमें यहाँ पे देखा। अब फैन टू प्ले पे हम कैसे उस क्रेडिट इशू को सॉल्व करेंगे और कैसे हमारी वहाँ पे सेफ टीम बनेगी वो हम देख लेते हैं, क्योंकि अगर आप इन्वेस्टमेंट अच्छा कर रहे हैं तो फैन टू प्ले आपके लिए ज़्यादा बेटर एप्लीकेशन है, वहाँ पर आपको क्रेडिट की कमी नहीं है। सो गाइस ध्यान से वीडियो को देखिएगा क्योंकि हमारा जो क्यू एन ए क्वेश्चन आने वाला है वो फैन टू प्ले ऐप से रिलेटेड रहेगा। तो फैन टू प्ले ऐप पर अगर आप अभी तक रजिस्टर्ड नहीं है तो जल्दी से रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। Refer code FX डाल दीजिएगा। अगर आप FX refer code लगा के फैन टू प्ले ऐप पे रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपके लिए बोनस तो मिलेगा ही मिलेगा, फ्री एंट्रीज भी आपको एक्स्ट्रा मिल जाएंगी। साथ ही साथ टाइमली आपको डिपॉजिट ऑफर मैं दिलवाता रहता हूँ, जिसके लिए आपको FX से साइनअप करना होता है। जो लोग FX यूजर हैं सिर्फ उनके लिए वो डिपॉजिट ऑफर्स आते हैं। साथ ही साथ आपके लिए गिव अवेज वगैरह भी टाइमली यहाँ पे होते रहते हैं, प्लस लीडर बोर्ड कॉन्टेस्ट तो चल ही रहे हैं, तो इनको भी आप ज्वाइन कर लीजिए। जल्दी से FX कोड लगा के साइन अप कर लीजिएगा फैन टू प्ले पे, जिन्होंने अभी तक नहीं करा, क्योंकि वो बहुत कुछ मिस कर रहे हैं जो अदर फैंटेसी साइट पे आपको नहीं मिल पाएगा, वो मैं फैन टू प्ले पे आपको दिलवा सकता हूँ।
अगर आप मेरा कोड लगा के आएंगे, FX फैमिली का हिस्सा बनेंगे, तो FX फैमिली के लिए ऑफर यहाँ पे बहुत ज़्यादा आते रहते हैं। ये चीज़ आपको भी पता है अगर आप टेलीग्राम से जुड़े हैं तो। अब जल्दी से हम बात करते हैं साउथ अफ्रीका श्रीलंका मैच की। तो क्रिएट टीम में हम जाते हैं। यहाँ पे मैं ऑलरेडी टीम को क्रिएट कर चुका हूँ, तो माई टीम्स पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। सो यहाँ पे मेरी टीम ओपन हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं क्रेडिट का कोई भी इशू नहीं है। तो यहाँ पे मैंने क्विंटन डिकॉक, कुशल परेरा को लिया है और दासुन शनाका को मैंने थोड़ा सा टीम में डाल लिया है। आपको पता है श्रीलंकन लाइनअप उतना मजबूत तो नहीं है, शनाका हो सकता है एक दो बार बॉलिंग करा दे, प्लस बैट्समैन ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, थोड़ा सा नीचे बैट करने ज़रूर आ रहे हैं, बट मुझे लगता है साउथ अफ्रीका की बॉलिंग इतनी अच्छी तो है ही है कि दासुन शनाका तक बैटिंग तो आ ही जाएगी इस मैच में। और दासुन शनाका तक अगर बैटिंग आ जाएगी तो ये अच्छे खासे रन लगा सकते हैं बोर्ड पे। पंद्रह बीस का तो इनका आपने एवरेज देखा ही है साउथ अफ्रीका के खिलाफ, और अगर जल्दी बैटिंग आ गई तो उससे भी ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। असलंका मैन इन फॉर्म में छोड़ नहीं सकते, मरकम दसिन को भी आप छोड़ नहीं सकते। एक आपको रिस्क ट्राई करना है तो तेम्बा बबुआ को मैं आपको बता चुका हूं, तेम्बा बबुआ को अपनी टीम में आप ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में मैंने वनिदु हसरंगा को लिया है, कगिसो रबाडा, तबरेज़ शम्सी, केशव महाराज और एनरिच नॉर्जे मेरी टीम में, जिसमें अगर आप चाहें तो केशव महाराज की जगह पे डी प्रोटोरियस को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। अभी फिलहाल के मैं इसी टीम के साथ जा रहा हूं, कोई अपडेट होगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो ये है मेरी फैन टू प्ले की टीम। अब हम बात करते हैं इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के मैच प्रीव्यू की और उसकी Dream11 और फैन टू प्ले की टीम की बात कर लेते हैं। So guys, England versus Australia का ये छब्बीसवां मुकाबला है जो Worldcup में खेला जाएगा और वेन्यू होगा दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम। अगर आप यहाँ पे पिच को देखें तो पिच पे क्या है, पेसर्स को ज़्यादा हेल्प मिल रही खास करके इनिशियल ओवर्स में, और थोड़ा सा टफ टास्क रहता है यहाँ पर बैट्समैन के लिए, ठीक है। थोड़ी सी ईजी हो जाती है सेकंड हाफ में बैटिंग, क्योंकि शाम वाला ये गेम होता है और इसमें जो ड्यू फैक्टर है वो काम करता है। तो जो भी टीम जो है फर्स्ट बॉलिंग करेगी, ध्यान से सुनिएगा, जो भी टीम फर्स्ट बॉलिंग करेगी उसको एडवांटेज यहाँ पे मिलेगा। तो चेजिंग यहाँ पे बहुत प्रेफरेबल ऑप्शन होती है। जो भी टीम टॉस विन करती है वो फील्ड फर्स्ट लेना पसंद करती है और वही टीम यहाँ पे थोड़ी सी डोमिनेट करती है। आपको पता है इंग्लैंड भी बहुत तगड़ी टीम है, ऑस्ट्रेलिया भी बहुत तगड़ी टीम है, तो जो टॉस विन करेगा वो लगभग लगभग मैच को भी विन करेगा। फर्स्ट बॉलिंग वाली टीम को एडवांटेज रहेगा, तो इसलिए आप इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया में ये मान के चलिए जो भी टीम फर्स्ट फील्ड करेगी उसके विन करने के चांसेस काफ़ी हाई रहने वाले हैं। ये मैच तीस अक्टूबर साढ़े सात बजे इंडियन टाइम के हिसाब से खेला जाएगा, जो कि सुपर ट्वेल्व का ग्रुप वन का मुकाबला है। बात करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड की, तो इंग्लैंड ने आठ मैच जीते हैं और ऑस्ट्रेलिया ने दस मैच जीते हैं। इस मैच में फेवरेट तो मैं कुछ नहीं बोल सकता क्योंकि सब कुछ टॉस पे डिपेंड करने वाला है। प्लेयर परफॉर्मेंसेस की बात करते हैं तो यहाँ पे कुछ प्लेयर्स के बारे में हम बात करेंगे जो इंग्लैंड से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बहुत अच्छा खेलते हैं और कुछ ऑस्ट्रेलियंस प्लेयर्स भी हैं जो इंग्लैंड के खिलाफ बहुत अच्छा खेलते हैं। वो आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के आज बहुत उम्दा पिक होंगे, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से सुनिएगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आज बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जॉस बटलर जो कि टीम के विकेट कीपर बैट्समैन है, अगर हम बात करें इनकी बैटिंग एवरेज की तो इकतीस का बैटिंग एवरेज कैरी कर रहे हैं और आखिरी कुछ मैचेस से उतना अच्छा नहीं खेल पा रहे हैं। खेल तो बहुत अच्छा रहे हैं बट फिर भी बड़ा स्कोर नहीं बना पा रहे हैं। बट इस मैच में उम्मीद है कि जॉस बटलर अच्छा बड़ा स्कोर कर पाएंगे, क्योंकि पिछले चार मुकाबलों से इंग्लैंड के खिलाफ इनका स्कोर जो है वो 44 के नीचे नहीं गया है, यानी इंग्लैंड के खिलाफ जॉस बटलर बहुत शानदार खेलते हैं।
आखिरी चार मैचेस से हम ये चीज़ को नोटिस कर रहे हैं, यानी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आप चाहें तो जॉस बटलर को इस मैच में दे सकते हैं। बात करें जेसन रॉय की तो 28 का इनका बैटिंग एवरेज है। रिसेंट फॉर्म अगर आप जेसन रॉय का देखेंगे तो ठीक ही ठाक फॉर्म है। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी चार मैचेस में मात्र एक बार चले हैं। फॉर्म अच्छा होने की वजह से आप इनको टीम में ले सकते हैं, but head to head record इनका इतना अच्छा नहीं है। हेड टू हेड रिकॉर्ड अगर आप देखें तो डेविड मलान का थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है। बैटिंग एवरेज बत्तीस का है, रिसेंट फॉर्म एवरेज है। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी पांच मुकाबलों में स्कोरिंग इनकी तीन बार 42 या उससे ज़्यादा की रही है, यानी कि हो सकता है कि रॉय से बेटर इस मैच में डेविड मलान परफॉर्म कर जाए हेड टू हेड रिकॉर्ड के हिसाब से। But recent form Jason Roy का बहुत अच्छा है, इसलिए हम इनको छोड़ नहीं सकते। स्मॉल लीग की टीम में रिस्क हो जाएगा। जो लोग ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहें वो कर सकते हैं मलान को ट्राई। फिर आते हैं जॉनी बेरेस्टो, थोड़ा सा लेट बैटिंग आती है इनकी, बट हो सकता है इस मैच में जल्दी आ जाए क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के पेसर शुरुआत में विकेट भी ले सकते हैं। जिसमें आप देखें तो जेसन रॉय का बत्तीस का बैटिंग एवरेज है। रिसेंटली अगर टी ट्वेंटी में परफॉर्मेंस देखें, अगर बैटिंग आ जाती है तो बड़ा स्कोर करने की क्षमता रखते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी चार मुकाबलों में ये भी मात्र एक बार ही चले हैं, जो आखिरी मुकाबला इनका हुआ था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। इसके बाद नंबर पाँच पे हो सकता है मॉर्गन आ जाए या फिर खुद को डी प्रमोट करके लिविंगस्टन और मोइन अली को बैट, बैटिंग करने भेज दें। जिसमें आप देखें मॉर्गन के टी ट्वेंटी स्टैट जो है वो उतने अच्छे नहीं है और अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। वहीं अगर हम बात करें लिविंगस्टन और मोइन अली की, तो लिविंगस्टन ने तो ऑस्ट्रेलिया को अभी फेस नहीं करा इस फॉर्मेट में। रिसेंट बैटिंग फॉर्म लिविंगस्टन का उतना अच्छा नहीं है, बट द हंड्रेड टूर्नामेंट में बहुत अच्छा खेल रहे थे। अगर इनको प्रमोशन जल्दी मिल जाती है, मान लीजिए बेरेस्टो से पहले इनको एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे पहले बैटिंग करने भेज दे तो ये अच्छा कर सकते हैं। बाकी कंडीशंस में तो स्कोरिंग की चांसेस थोड़े से कम रहेंगे। अभी पिछले मैच में तीन तीन ओवर कराए थे मोइन अली और लिविंगस्टन ने, जिसमें इनको एक एक दो दो विकेटें भी मिली हुई थी। मोइन मोइन अली जो है ये right arm off break bowler है और लियाम लिविंगस्टन जो है ये लेग स्पिन बॉलर है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए थोड़ा सा बॉलिंग का बस रहेगा इशू, किससे कितनी बॉलिंग टीम कराती है। इस वेन्यू पे आई थिंक पेसर्स क्योंकि ज़्यादा डोमिनेट करते हैं तो हो सकता है कि लिविंगस्टन और मोइन अली जो है, जिसमें लिविंगस्टन कम ओवर कराएं इस बार और मोइन अली जो है वो तो देखिए सामने वाली टीम के लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ थोड़े बहुत ओवर्स तो कराएंगे कराएंगे, तो उस हिसाब से आप थोड़ा सा समझ लीजिएगा। तो मोइन अली की इंपॉर्टेंस थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी लिविंगस्टन के मुकाबले, अभी भी यही बोलूँगा, ठीक है। अपोजिशन टीम के खिलाफ हालांकि मोइन अली के रिकॉर्ड उतने अच्छे नहीं है, आखिरी पांच मुकाबलों में दो ही बार सफलता मिली है और लिविंगस्टन ने कभी ऑस्ट्रेलिया को फेस नहीं करा, थोड़ा सा इनके साथ डिसएडवांटेज भी है। अब हम चलते हैं नीचे क्रिस जॉर्डन पे। क्रिस जॉर्डन का स्टैट देखें तो रिसेंट फॉर्म जॉर्डन का उतना अच्छा नहीं चल रहा, प्लस इनके कभी कभी ओवर्स कट जाते हैं। लास्ट मैच में भी दो ओवर इनको मिले थे सिर्फ कराने के लिए, बाकी प्लेयर्स को पूरे ओवर्स मिले थे। आप देख सकते हैं तीन तीन ओवर कराए थे लिविंगस्टन और मोइन अली ने, जिसके चलते जॉर्डन के दो ओवर कट गए थे। अपोजिशन टीम के खिलाफ इनका फिफ्टी फिफ्टी का रिकॉर्ड है। आदिल रशीद की बात करें तो रिसेंट फॉर्म इनका देखें तो उतना अच्छा नहीं चल रहा, बट अपोजिशन टीम के खिलाफ इनका रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और लगभग आप देख सकते हैं पिछले सात मुकाबलों में इनको पांच बार सफलता मिली भी है। तो बहुत ही हाई रेटेड बॉलर रहेंगे इस मैच में आदिल रशीद। और क्योंकि लास्ट मैच में डेथ में भी बॉलिंग इन्होंने करी थी टिमल मिल्स के साथ, तो इनकी इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा इस मैच में रहने वाली है। मिल्स की इंपॉर्टेंस तो वैसे ही बहुत ज़्यादा है, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है, पिछले चार मुकाबलों में तीन बार इन्होंने तीन तीन विकेटें निकाली हैं। हालांकि ऑस्ट्रेलिया को कभी फेस नहीं करा, बट क्योंकि डेथ गेंदबाजी करेंगे तो ये आपके लिए मस्ट have रहने वाले हैं। क्रिस वोक्स शुरुआत में अपने ओवर्स कंप्लीट कर देते हैं, मिड ओवर्स तक इनके ओवर्स खत्म हो जाते हैं, मीडियम फास्ट बॉलर हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखें तो वो भी उतना कोई खास नहीं चल रहा है। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इन्होंने दो मैच आखिरी जो खेले उसमें इनको एक एक विकेट मिली है। अब हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलियन टीम की, बट उससे पहले हम देख लेते हैं हमारा फाइव हंड्रेड रुपीज़ का क्यू एन ए क्वेश्चन। अब जिन लोगों ने वीडियो को स्किप नहीं करा है उन्हीं के लिए ये क्वेश्चन है, क्योंकि अगर आपने वीडियो स्किप करके आगे बढ़े हैं तो ये आपके क्वेश्चन कोई काम का नहीं है। वो मैं चीज़ जो है वो डेटा निकाल लेता हूँ, फिर आपको पता चल जाता है कि कौन विनर है कौन नहीं है। तो पाँच सौ रुपये पेटीएम कैश का क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। सो गाइज आपको बताना है इस मैच में कौन सी टीमें विन करेंगी। जो दो मैच होने वाले हैं, साउथ अफ्रीका श्रीलंका वाला और इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया वाला, तो उन दोनों मैचेस में विनर्स कौन-कौन होंगे। जैसे कि मैं आपको बता दूं, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया इस मैच में विनर होंगे। तो ऐसे आप चाहें तो श्रीलंका और इंग्लैंड का कॉम्बिनेशन बना सकते हैं, या फिर आप लिख सकते हैं साउथ अफ्रीका इंग्लैंड लिख सकते हैं। तो आपको जो टीमें दो आज लगती हैं, दो मैचेस होने वाले हैं, दोनों में विनर्स कौन-कौन होंगे उनका नाम लिख दीजिए। और आपको लिखना है डेविड वार्नर इस मैच में फैन टू प्ले पे कितना पॉइंट स्कोर करने वाले हैं। तो इसलिए मैं आपसे बोल रहा था फैन टू प्ले एप्लीकेशन को आप ज़रूर आज डाउनलोड कर लीजिएगा और Refer Code FX लगा दीजिएगा। अगर आप FX कोड लगा के वहाँ पे साइन अप करेंगे, अगर आप मेरे वहाँ पे यूज़र हैं तभी ये आपको कॉन्टेस्ट वैलिड होगा, ठीक है। क्योंकि आप जब सही आंसर देंगे तो मैं आपसे आपका यूज़र आईडी मांगूंगा, जो टीम नेम है या फिर आप ईमेल आईडी भी जो रजिस्टर्ड है फैन टू प्ले पे, वो आपको मुझे देना पड़ेगा और मैं आपको पाँच सौ रुपये का पेटीएम कैश दे दूंगा अगर आपका आंसर करेक्ट है तो। तो जल्दी से जाइए फैन टू प्ले एप्लीकेशन पे आप साइन अप कर लीजिए। ध्यान रखिएगा Refer Code FX लगा के साइन अप करिएगा ताकि आप बता सके कि आप FX फैमिली का हिस्सा हैं, और अगर आप FX फैमिली का हिस्सा हैं तो ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ का गिव अवे आपको मिल सकता है। बस आपको सिंपल सा जवाब देना है कि आज के मैच में कौन सी टीम जीतेंगी। आपको यार इतना तो पता है साउथ अफ्रीका बहुत वन साइडेड टीम है, तो साउथ अफ्रीका को आप लिख सकते हैं श्रीलंका के मुकाबले। देखिए क्रिकेट का गेम है, हो सकता है श्रीलंका भी इस मैच को जीत जाए, बट साउथ अफ्रीका की चांस बहुत हाई है। और ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड में जो फर्स्ट बॉलिंग करे उसके भी चांसेस बहुत हाई होंगे विन करने के, तो उस हिसाब से आप सेकंड प्रेडिक्शन भी कर सकते हैं। तो ये दो प्रेडिक्शन बहुत ज़्यादा जो है जोखिम भरे नहीं है, आप इसको लॉजिकल बेसिस पे कर सकते हैं। अब आपको बताना है फैन टू प्ले एप्लीकेशन पे डेविड वार्नर कितने पॉइंट देंगे, तो वो आपको ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी और इस मैच को खेलना पड़ेगा। जैसे आप इस मैच में खेलेंगे, हम कह रहे Free Entry लगा के भी अगर आप खेल लेंगे तो भी आपको डेविड वार्नर की पॉइंट पता चल जाएंगे, ठीक है। तो डेविड वार्नर की पॉइंट अभी आपको गैस कर, गैस करने हैं और फिर आप वहां से मैच कर सकते हैं। अगर आपके पॉइंट सही हुए तो आप इस मैच में विनर हो जाएंगे। ध्यान रखिएगा आपको जल्दी से जल्दी इस सवाल का जवाब देना है और फैन टू प्ले ऐप को जरूर डाउनलोड करना है, क्योंकि अगर आप जीत भी गए और अगर आप फैन टू प्ले पे FX यूजर नहीं है तो आप इस गिव अवे में पार्ट नहीं ले पाएंगे। इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। तो आपको कैसे कमेंट करना है, सबसे पहले आपको दोनों टीमों के नाम लिखने हैं जो जीतेंगी, plus David Warner fan to play पे कितने पॉइंट स्कोर करेंगे, और आपको ये हैशटैग लगा देने हैं जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं। आप चाहे तो थोड़ा सा पॉज कर ले वीडियो को और कॉमेंट सेक्शन में जाके सबसे पहले अपना आंसर टाइप कर दें और फिर वीडियो को आगे कंटिन्यू कर सकते हैं।
सो गाइज I hope आपने कमेंट सेक्शन में आंसर दे दिए होंगे और आप क्वेश्चन को भी समझ पाए होंगे। साथ ही साथ जिन लोगों ने इस Video पे फर्स्ट कमेंट लाइक कर रहा था उनको भी सौ रुपये पेटीएम कैश एक्स्ट्रा मिलेगा, तो वो अपना पेटीएम नंबर छोड़ सकते हैं जिनका भी फर्स्ट कमेंट लाइक है इस Video पे। प्लस इस पाँच सौ रुपये पेटीएम कैश का जो क्वेश्चन का जवाब है, इसका जो आंसर है वो आपको मैच के बाद मिल ही जाएगा और जो सबसे पहले आंसर देगा और जो FX यूज़र होगा फैन टू प्ले पे उसको ये प्राइज़ मिल जाएगा पेटीएम कैश चौबीस घंटे के अंदर। अब हम बात करते हैं इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया के मैच प्रीव्यू की। सो गाइज हम बात करते हैं सबसे पहले डेविड वार्नर और एरोन फिंच की। अगर हम इनमें कंपैरिजन करें तो रिसेंटली आपने देखा एरोन फिंच ज़्यादा कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस दे रहे हैं, वहीं डेविड वार्नर का काफ़ी समय बाद परफॉर्मेंस अच्छा आया, क्योंकि लास्ट मैच इनका जो था वो थोड़ी सी कमज़ोर टीम के सामने था जिनका जिसके सामने इनका रिकॉर्ड अच्छा था। बट अगर आप ओवरऑल फॉर्म देखें तो फिंच ने थोड़ा ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। साथ ही साथ अगर अपोजिशन टीम के खिलाफ परफॉर्मेंस देखें, यानी इंग्लैंड के खिलाफ जब ये प्लेयर्स खेलते हैं तो पाएंगे कि एरोन फिंच की परफॉर्मेंसेज ज़्यादा अच्छी रही हैं ओवर द मैचेस। अगर आप पाँच छः मैच उठा के देखेंगे तो वार्नर के दो पचास प्लस स्कोर हैं। वहीं अगर हम फिंच की बात करें तो बहुत कंसिस्टेंट स्कोर्स हैं इनके, आप देख सकते हैं मोस्ट ऑफ द स्कोर्स इनके थर्टी नाइन के अबव गए हैं। तो फिंच आपके लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन होंगे डेविड वार्नर के मुकाबले। लेना आपको दोनों को चाहिए, बट फिर भी आप थोड़ा सा स्टैट देखेंगे तो समझ जाएंगे कि किसकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा है। फिर देखिए मिच मार्श हैं जिनको लास्ट मैच में बैटिंग करने का मौका नहीं मिला, मैक्सवेल को प्रमोशन मिल गई और स्टीवन स्मिथ को भी थोड़ा सा बैटिंग में आ, कह सकते हैं मैक्सवेल के बाद बैटिंग करने का मौका मिला, क्योंकि इनके टी ट्वेंटी स्टैट्स बाकी प्लेयर्स के मुकाबले बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो देखिए इंपॉर्टेंस जो रहेगी बैटिंग में सबसे ज़्यादा मैक्सवेल की रहेगी, क्योंकि ये आपको आपकी टीम को एक बूस्ट दे सकते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया हमेशा इनको थोड़ा सा बैटिंग में प्रमोशन देती है, अगर चल गए तो अच्छे खासे रन लगा सकते हैं, नहीं चले तो नीचे स्टीवन स्मिथ तो है ही है। मिच मार्श को हो सकता है आप थोड़ा सा नीचे खिलाए टीम, वैसे तो नंबर तीन पर इनका बैटिंग पोजिशन था, बट पिछले एक दो मैचेस से उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पाए, जिसके चलते इनको थोड़ा सा डाउन बैटिंग करने मौका मिल रहा है और बॉलिंग ये करा नहीं रहे हैं इस टूर्नामेंट में, तो इनकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। इंपॉर्टेंस मैक्सवेल की रहेगी जो सामने वाली टीम के लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ थोड़ी बहुत बॉलिंग कर सकते हैं, प्लस स्टीवन स्मिथ जो कि टी ट्वेंटी में बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। आप यहां से स्कोर्स भी अगर आप देखें स्टीवन स्मिथ के तो टी ट्वेंटीज में मैक्सिमम स्कोर्स इनके पच्चीस तीस के आसपास के आपको मिलेंगे, बहुत कंसिस्टेंटली रन करते हैं। इसके अलावा मैक्सवेल के स्कोर्स आपको कुछ कम भी दिखेंगे, कुछ बहुत ज़्यादा भी दिखेंगे, क्योंकि हिटर टाइप प्लेयर है, हालांकि बहुत स्किल्ड प्लेयर है, बट फिर भी यही बोलूंगा कि बहुत जल्दी बल्ला घुमाना स्टार्ट कर देते हैं। उसमें आपके साथ क्या हो सकता है कि एकदम से हो सकता है तीस चालीस रन आपको बोर्ड पर दिख जाए, या फिर हो सकता है दस पंद्रह रन पे मैक्सवेल आउट भी हो जाए। तो इनका यही काम है और अच्छे से ये काम को करते हैं, इसलिए इनकी इंपॉर्टेंस भी बहुत ज़्यादा है। मिच मार्श की इंपॉर्टेंस थोड़ी सी कम रहेगी। स्टैट्स आप थोड़े से यहाँ पे कंपेयर कर लीजिएगा, हेड टू हेड देखें तो स्टीवन स्मिथ के उतने अच्छे स्टैट्स हेड टू हेड में नहीं है, और मैक्सवेल के हेड टू हेड स्टैट देखें तो थोड़े से बेटर स्टैट बोल सकते हैं, एक इसमें सेंचुरी भी है और दो स्कोर पच्चीस प्लस भी इनके गए हैं, प्लस बॉलिंग भी कराते हैं अपोजिशन टीम के खिलाफ, एक बार दो विकेट और एक बार तीन विकेट भी इन्होंने निकाल रखी हैं। इस मैच में ग्रैंड लीग में भी अच्छे कप्तान वाइस कप्तान साबित हो सकते हैं। फिर आते हैं मार्कस स्टोइनिस, जो पिछले मैच में थोड़े बहुत इन्होंने बॉलिंग भी करी, हालांकि बैटिंग आने का चांस इनका बहुत कम रहता है। लास्ट मैच में बैटिंग आई जरूर, बट कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए। मैक्सवेल का मैं लास्ट मैच का स्कोर नहीं लिख पाया, कम स्कोर था, अट्ठाईस नहीं था, अट्ठाईस के बाद जो पाँच छह आसपास रन लगाए थे उन्होंने उस मैच में।
तो ये हो गई बात यहाँ पे स्टोइनिस तक। अब हम बात करते हैं Matthew Wade, Pat Cummins, Mitch Starc की, जिसमें आप देख सकते हैं वेड भी काफ़ी नीचे बैट करने आते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम इनकी बैटिंग नहीं आ पाती है, अपोजिशन टीम के खिलाफ इनका रिकॉर्ड खराब है। रिसेंटली अगर आप परफॉर्मेंस देखें पैट कमिंस का तो लास्ट मैच में दो विकेटें, एक विकेट, तीन wicket, most of the match में इनको विकेटें मिल जाती हैं और अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी तीन मुकाबलों में दो बार इनको सफलता मिली है। तो पैट कमिंस भी इंपॉर्टेंट हो गई, खास करके फर्स्ट बॉलिंग में, और डेथ में स्टार्क को असिस्ट कर सकते हैं। स्टार्क की अगर हम बात करें तो स्टार्क का रिसेंट परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो बहुत अच्छा फॉर्म है, प्लस अगर कैरियर स्टेट देखें तो वो बहुत ही अच्छा है। ऐसा स्टेट आई थिंक किसी पेसर का ना ऑस्ट्रेलिया ना इंग्लैंड टीम में होगा। 105 मैचेस में बॉलिंग करके एक सौ बावन विकेटें इनके नाम पे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा होती हैं और लगभग विकेट्स पर इनिंग इनका 1.5 के आसपास का निकल के आता है। स्टार्क डेथ में भी गेंदबाजी करते हैं, इसलिए इनकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा है, प्लस बॉलिंग बहुत अच्छी करते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ 100% का रिकॉर्ड है, आखिरी छह मुकाबलों में हर बार इनको विकेट मिली है, यानी ये इस मैच में फिर से एक दो विकेट लेके जा सकते हैं, जिस हिसाब से इनका फॉर्म है और जिन जिस हिसाब से इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड है। Adam Zampa right arm leg break bowler, recent form इनका भी बहुत तगड़ा चल रहा है। अगर आप देखें पिछले आठ दस मैच उठा के तो एक भी मैच में विकेटलेस नहीं गए, प्लस पचास से साठ परसेंट मैचेस में इनको दो या दो से ज़्यादा विकेटें मिली हैं। आप कह सकते हैं कि ये जो मैच है इसमें भी एक से दो विकेटें जंपा लेके दे सकते हैं। प्लस अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड देखें तो आखिरी तीन मुकाबलों में इन्होंने भी दो विकेटें निकाली हैं, जैसा पैट कमिंस का रिकॉर्ड था। यहाँ पे स्टार्क का रिकॉर्ड सबसे अच्छा था। और हेजलवुड की रिकॉर्ड की बात करें तो रिसेंट फॉर्म तो आपको पता है आईपीएल से ही बहुत अच्छी चल रही है, प्लस अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी चार मुकाबलों में तीन बार इनको विकेटें मिली है। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की जो बॉलिंग है उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ परफॉर्मेंस रिसेंटली बहुत अच्छा दे रखा है, तो इस मैच में ऑस्ट्रेलिया हैवी हो सकती है। अगर इनकी फर्स्ट बॉलिंग हो गई तो हो सकता है ऑस्ट्रेलिया इस मैच को जीत जाए। तो गाइस ये हो गई बात स्टैट्स की, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। Fantasy Express डॉट कॉम पे जाके एक बार देख लीजिएगा सारे स्टैट्स को। अगर आप हेड टू हेड स्टैट अच्छे से देखेंगे तो आपकी बेहतर टीम बन पाएगी, क्योंकि आप उससे सक्सेस रेट प्लेयर्स का समझ पाएंगे। जैसे आदिल रशीद का सक्सेस रेट है, आप यहाँ से निकालेंगे कि यहाँ पे इन्होंने सात मैच खेले हैं, पाँच में इनको विकेटें मिली हैं, तो इस टाइप से आपको सक्सेस रेट निकल जाएगा। प्लस यहाँ पे आप वोक्स का सक्सेस रेट देख सकते हैं, किसने कितने मैचेस खेले, थोड़ा सा उससे भी अंदाजा लगा सकते हैं कि इस मैच में क्या हो सकता है। सब कुछ हेड टू हेड रिकॉर्ड पे थोड़ा सा निर्भर रहता है। अब हम बात करते हैं हमारी Dream11 और फैन टू प्ले टीम की, जो इस मैच में रहने वाली है। सो गाइस स्टैट्स के हिसाब से मेरी ये टीम बन रही है और ये टीम बनाने का एक आ, मैंने जो आ, कह सकते हैं कि अजम्पशन लिया है कि अगर ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बॉलिंग करेगी तो ये टीम बहुत अच्छा कर सकती है, क्योंकि आपके पास मैक्सवेल भी है जो सामने वाली टीम के लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ बॉलिंग करते हुए आपको दिखेंगे। हेजलवुड, जंपा, स्टार्क, कमिंस ये कंप्लीट चार चार ओवर्स करेंगे। इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड भी बहुत अच्छे हैं, खास करके स्टार्क के और जंपा के। ये दो प्लेयर्स तो आपकी टीम में मैंडेटरी हैं। फिर आप चाहें तो पैट कमिंस और हेजलवुड में थोड़ा बहुत रिस्क भी ले सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट बॉलिंग हुई तो ये बहुत अच्छा कर सकते हैं। साथ ही साथ टिमल मिल्स और आदिल रशीद से भी काफी एक्सपेक्टेशन रहेगी, जो कि डेथ के आसपास गेंदबाजी कर रहे हैं और रशीद के रिकॉर्ड भी अपोजिशन टीम के खिलाफ बहुत अच्छे हैं। मिल्स ने तो कभी ऑस्ट्रेलिया को नहीं खेला, बट इनके रिसेंट रिकॉर्ड जो है ऑल टीम्स के खिलाफ बहुत अच्छे, प्लस डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं, इसलिए इनकी बढ़ ज्यादा है। क्रिस जॉर्डन को इसलिए नहीं लिया, पिछले मैच में उनके ओवर्स कट गए थे, और लिविंगस्टन से ज्यादा इस मैच में हो सकता है मोइन अली बॉलिंग करते हुए आपको देखें सामने वाली टीम के लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ, क्योंकि स्पिन यहाँ पे वैसे तो उतना वर्क नहीं करता है, बट फिर भी मोइन अली को काफी एडवांटेज लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ रहता है, लिविंगस्टन को उतना नहीं रहेगा। यहाँ पे अगर हम बात करें बटलर की, तो आपको पता है बटलर के रिकॉर्ड इंग्लैंड से बहुत अच्छे हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, और एरोन फिंच के रिकॉर्ड इंग्लैंड के खिलाफ बहुत अच्छे हैं।
ऑस्ट्रेलियन टीम से। तो ये दोनों प्लेयर्स के स्टैट जो है वो बैटिंग में बहुत शानदार होने की वजह से इनको मैं कप्तानी वाइस कप्तानी का ऑप्शन दे रहा हूँ। सिर्फ लॉजिकल बेसिस है, मैं ये नहीं बोल रहा पिछले मैच में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, मुझे ये पता है लॉन्ग टर्म में ये प्लेयर्स जो हैं अपोजिशन फ्रेंचाइजीज के खिलाफ, टीम्स बोल सकते हैं, फ्रेंचाइजी नहीं बोलना चाहिए, अपोजिशन टीम्स के खिलाफ बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। डेविड वार्नर का फॉर्म भी रिसेंटली बहुत अच्छा देखा गया तो इनको टीम में ले लिया, और जेसन रॉय ने भी रिसेंटली अच्छा परफॉर्म किया है। बट मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी कि जेसन रॉय से अच्छा हेड टू हेड रिकॉर्ड जो है वो डेविड मलान का है। अगर उनकी जल्दी बैटिंग आ गई, रॉय जल्दी आउट हो गए, तो डेविड मलान भी आपकी टीम में इंपैक्ट डाल सकते हैं, आपकी टीम में अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। तो जो लोग ग्रैंड लीग वगैरह खेल रहे हैं ना, वो हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के हिसाब से एक दो चेंज ऐसे कर सकते हैं। किसी टीम में रॉय की जगह पर डेविड मलान को ले लीजिए, किसी टीम में आप मोइन अली को शामिल कर लीजिए, किसी टीम में आप मैक्सवेल को ड्रॉप कर दीजिए, स्टीवन स्मिथ को ले लीजिए। इस टाइप से आपको सोचना पड़ेगा। अगर आप थोड़े से अजम्पशंस ले लेकर टीम बनाएंगे तो ग्रैंड लीग में आप काफी अच्छा कर सकते हैं। अब मैं क्यों बोल रहा हूं कि मैक्सवेल की जगह पे स्टीवन स्मिथ को भी ट्राई कीजिए। मान लीजिए मैक्सवेल एक दो ओवर कराए, बॉलिंग में फ्लॉप हो गए, और क्योंकि आपको पता है जल्दी खेलते हैं तो कभी कभी दस बारह भी रन बन पाते हैं इनके, कभी कभी पचास साठ भी बन जाते हैं। पर अगर किसी दिन दस बारह रन बने तो आपको पता है नीचे स्टीवन स्मिथ आएंगे, जिनका most of the T twenty score जो है वो पच्चीस से अट्ठाईस के आसपास का रहता है, जो बहुत कंसिस्टेंटली टी ट्वेंटीज में खेलते हैं, और पच्चीस से अट्ठाईस रन उनका एक कॉमन फिगर है। तो आप उनको भी ट्राई कर सकते हैं। मैंने उनको नहीं लिया बट आप कर सकते हैं क्योंकि मैंने आपको स्टेट बता दिए। तो थोड़े बहुत चेंजेस तो आपको खुद से करने पड़ेंगे और थोड़े बहुत अजम्पशंस तो आपको खुद से लेने पड़ेंगे। बाकी मैंने टीम बनाने की कोशिश की है जो बेस्ट से बेस्ट आपके लिए बन पाए। तो ये है मेरी टीम और इसके साथ मैं जा सकता हूँ। अब हम बात करते हैं फैन टू प्ले टीम की, फिर वीडियो को एंड करते हैं। सो गाइस, ये रहने वाली है मेरी इस मैच में टीम फैन टू प्ले पे। Captain again Buttler, vice captain again Aaron Finch, David Warner भी टीम का हिस्सा, Jason Roy, Glenn Maxwell, bowling में Tymal Mills, Adil Rashid, Josh Hazlewood, Adam Zampa, Pat Cummins और मिच स्टार्क। तो ये रहने वाली है मेरी फैन टू प्ले पे टीम। कप्तान मेरे बटलर हैं और वाइस कप्तान एरोन फिंच इनके स्टैट के हिसाब से। जो लोग यहाँ पे चैलेंज फैंटेसी खेलना चाहते हैं वो चैलेंज फैंटेसी भी खेल सकते हैं। फैन टू प्ले पे आपको मौका मिलता है क्लासिक फैंटेसी यानी ग्यारह प्लस के साथ टीम बनाने का, जो मैंने अभी आपको टीम दिखाई, और एक मौका आपको मिलता है चैलेंज फैंटेसी में कंपीट करने का। चैलेंज फैंटेसी में आपको मात्र दो, तीन या चार प्लेयर की टीम बनानी होती है और आप ईजिली यहाँ पे विन कर जाते हैं। आप देख सकते हैं लोगों ने यहाँ पे टीम बना रखी है और जिसमें आप देख सकते हैं मैक्सिमम सिलेक्शन जो है वो स्टार्क और रॉय जैसे प्लेयर्स का यहाँ पे आ रहा है, क्योंकि इनके स्टैट रिसेंटली बहुत अच्छे गए हैं। आप भी यहाँ से अपनी टीम बना सकते हैं। आपको बस सेलेक्ट करना है कि आप दो प्लेयर की टीम बनाएंगे, आप तीन प्लेयर की या चार प्लेयर की टीम बनाएंगे। अगर आप दो प्लेयर की टीम बनाते हैं तो आपको पता है दोनों टीमों में जो सबसे बढ़िया बैट्समैन है उनको ट्राई कर सकते हैं, जैसे जॉस बटलर हो गए और अरुण फिंच हो गए, इनको ट्राई कर सकते हैं। या फिर आप दोनों टीमों से सबसे बढ़िया बॉलर्स को लेना चाहें तो यहाँ से आदिल रशीद या टिमल मिल्स को ले सकते हैं इंग्लैंड की तरफ से, और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से आपके पास मिशेल स्टार्क या फिर एडम जम्पा है, उनको ट्राई कर सकते हैं। तो दो प्लेयर की टीम में भी आपके पास काफी ऑप्शन हो जाते हैं, बट क्योंकि आपको स्टैट्स पता है तो आप ज्यादा बेटर टीम बना पाते हैं। तीन प्लेयर की टीम, चार प्लेयर की टीम भी आप चाहें तो यहाँ पे बना सकते हैं और बहुत ईजी होता है यहाँ पे विन करना, क्योंकि आपको ग्यारह प्लेयर के साथ नहीं खेलना है, आपको बस पता करना है कि कौन से वो तीन चार प्लेयर हैं जो इस मैच में दोनों टीमों से अच्छा कर सकते हैं, बस उनको टीम में पिक कर लीजिए, आप अच्छा खासा अमाउंट यहाँ से विन कर सकते हैं सिर्फ कम प्लेयर्स के साथ, वो भी ठीक है। तो गाइज अब हम वीडियो करेंगे खत्म। जिन लोगों ने फैन टू प्ले पे अभी तक साइन अप नहीं करा वो Refer Code FX लगा के साइन अप कर लेना। और आज का जो कॉन्टेस्ट है वो फैन टू प्ले यूजर्स के लिए है, यानी जो फैन टू प्ले पे आज साइन अप करने वाले या फिर पहले कर चुके हैं वही इस कंपटीशन का हिस्सा हो सकते हैं, जिसमें आपको पाँच सौ रुपये का पेटीएम कैश दिया जाएगा मैच खत्म होने के बाद, जिसका सवाल आपको वीडियो के बीच में मिलेगा। जिन लोगों ने वीडियो कंप्लीट वॉच करा है उन्हें पता है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का पेटीएम कैश आपको कैसे मिलेगा। और बाकी जानकारी के लिए आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया है, कमेंट में सबसे ऊपर भी मैंने टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है उसको पिन कर दिया है, तो आप वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। At the rate Fantasy Express जो हमारे चैनल का नेम है यूट्यूब चैनल का, वही आपको सर्च करना है टेलीग्राम पे, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। सो गाइस अब वीडियो करते हैं खत्म। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करिए, कमेंट्स करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। तब तक के लिए बाय बाय।